किस लिए रखिए हैं नजबी हिंदी हिंदी में आज यहां खड़े हैं यह हौंद पिंड है हौंद चिलड चिलड आगे पिंड है दोनों का नाम हौंद चिलड का जाता है 1984 में एक नुमबर 1984 को यहां जब इंद्रा गंदी का कतल हुआ तो उसके बाद मौब ने यहां हमला किया तो एक गाउं था इस गाउं को जितने भी सिख यहां रहते थे सरदार रहते थे सबी को मार डाला और यह गुर्दवरा साब इसको भी जला दिया तो हम आज आए हैं यहां इससे पहले भी आये थे ठारा फरवरी 2011 को उस वक्त हमने एक मांग की थी बड़ा समेलन हुआ था सिखों का बहुत से लोग आये थे दूसरे हिंदू भाई चरा भी आया था तो हमने एक मांग रखी थी कि यह जो जगा है अस्थान है इसको परजर्ब किया जाए इसको एक हलोकास्ट की तरह रखा जाए तांके आने वाली नसलों को पता चले कि इस इंडिया में जो सिख कौम का इतना नसल गात करने की कोश्च की गई और जिन्हों ने की वो आज भी कनून की ग्रिवस से बार हैं तो हमने आज अपने शिहीद सिखों को यार किया कीरतन हुआ अरदास की है प्राथना की है तो नाली हमने एक मांग की है अपनी संस्ता जो स्रोमनी गुर्द्वरा प्रबंद कमेटी है उससे हमने मांग की है कि इसको बाउंडरी की जाए और इस जगा को ऐसे ही रखा जाए और जैसे जब हिटलर ने जुल्म किया था तो उस वक्त जर्मन के लोगों ने अब तक वो जितनी में बिल्डिंग है उनको समाल के रखा है तो जनेसको को भी हमने अपील की है और स्रोमनी गुर्द्वरा प्रबंद कमेटी को भी अपील करते हैं यह हिस्टॉरिकल प्लेस है जहां से पता चलता है कि एक नसल कुछी होई जैनोसाइड हुआ तो जैनोसाइड के लिए हम एक लड़ाई लाड़ रहे हैं आज भी हमने एक पटीशन डाली हुई है जिसमें हम चाहते हैं कि एक लाख दस तक शबी जो नमबर तक होने चाहिए तो उसमें असी हजार के क्रीब सिग नेचर हो चुके हैं तो हम यहां आए हैं अखल बारतिय सिक्स चातर संग है जो नेंटी एटी फॉर जेस्टिस विक्टम वेलफेर ससाइटी है और सिंग सवा गुर्दवरा गुडगाउं है उसके प्रेजिडेंट भी यहां आए हैं जितने भी लोग हम यहां आए हमारी ए सरकार है और जो उन्होंने एसाइटी बनाई है एक तो एसाइटी का फैंसला जल्दी होना चाहिए और सिक्कों को नियाए मिलना चाहिए दूसरा जो यहां फिर दोबारा वो परवारों के जो लोग हैं उनको दोबारा जहां बिसाना चाहिए यहां उनको लियाकर उनकी जम इसके लिए पहले तो जो टीपी गर्ग का एक मैमडी कमिशन बना था तो उन्होंने पबंदी लगा दी थी। उन्होंने कहा था कि एजिट रहना चाहिए स्टेटस को कि पहले ये पता कीजिए कि ये जगां किसकी है। तो हमने पता किया जगा उन सरदारों की है जिनों ने यहां अपना परवार खो दिये जिनके परवार के बच्चे बजुर्ग सबी मार दिये गए तो हमारी कमी तो है ही है कि हमारी कम्यूनिटी के जो लोग हैं उनको हमने आज अपील की हमने सरकार को पील नहीं की हम अपने ल बढ़े का हमारा बेशन उसको लेकर जाएं और नाल ही हम चाहते हैं कि जो जो होलो कास्ट एक पूरा जो जैनो साइड ममोरियल वो बनना चाहिए तो उसके लिए हम किसे मांग कर रहे हैं एस रोमनी गुर्दोरा परबंद कमेटी से जो हमारी सजी पी सी है उन्होंने एक उनक कि अग्जेक्टव में मता भी पास हो चुका है क्या उन्हों से जोड़े लोग हैं यहां पर मौजुद हैं देखिए उनके हम जितने मी लोग हैं स्रोमनी गुर्दोरा परबंद कमेटी को ही बनाते हैं हम वो ही लोग हैं लेकन जो प्रेजंट उनका सेट अप है उन लोगो को हम जो हमारे प्रदान हैं जो एक्जेक्टव मेंबर हैं जर्नल सेक्टरिय हैं सभी को हम पील करते हैं तो क्या कोई समय सी में तैगी है कि क्योंकि 2011 से अभी काफे लंब देखिए अब हुन इतना टाइम नहीं लगेगा हम जल्दी से जल्दी जैसे आ जाएं हैं आगे एक तेतीस साल और उन्नीस दिन आज हो गए एक एक दिन हम गिलते हैं तरोपुरी जो है और 26 तारीक को नौवंबर में जो भी ये दिन आते हैं तो इसके बाद लोग प्रीव बना इस्तान है और यह इसमें भी इसको जब भूना गया है तो उसी समय से हमेरा नाम बाव सिंग दुख्या संस्ता है नेशनल हमारा मकसद यह कि किसी भी देश के नागरिक को किसी धरम के आधार पर किसी भाषा के आधार पर किसी ग्रूप के आधार पर उसको ऐसा नहों जैसा हमारे साथ से कौकसात हुआ है इसलिए इनसाप के लगा ही लड़ रहे हैं सही मायने में तो हमें देश के कानून को और देश की विवस्ता को बचाने के लड़ लड़ रहे हैं पर इन नेताओं को समझ नहीं आती है ना आएगी आपने बाईसाद पुझा बच्छती इस सरकार को कहां से जाए मिलेगी वो कहते हैं तुमने घोद्रा कराया यह कहते हैं तुमने इस जड़ रशी कराई अब इन सरकारों के बीच में हम फुटबाल बढ़े तो यह धर लात मारता है सचमान है तो यह अपने देश के समीधान को और और इस देश की विवस्ता को लात मारने हैं और सत्ता पे काविज होके राज करने हैं इनसे कोई उमीद नहीं है अगर उमेद होती तो उसके कारण आप हमसे पत्रकार और बुद्री जी विवे आप हमसे ज़ाद मालू है सोचना है कि आज 33 साल तक एक भी आदमी बंद नहीं है एक भी आदमी को सजा नह किया है जो हम नहीं है सिक नहीं है और देश के पुद्धी जीवी और जज है फिर भी उनको जेल तक नहीं डाला किया केस सजा की बात बहुत दूर किये होंद में के जिरनों दारे के लिए आज क्या जो है निरने लिए है मैं यह चाहता हूं कि जैसे हम हर साल इन दिनों में यहां एक यादगार जो है उत्सव के तंदरबार होना चाहिए जो बड़ी कमेटिया हैं जो वोट हम से लेकर हमारे उपर नेतागिरी करते हैं काम तो ही है उनका करने का लेकिन वो तो सिर्फ अपने कवजेदारी दिखा रहे है मुझे याद है गुरुद्वारा भी है यह इस खेत में लगा था दीवान और वो जो इसका बोर्ड था वो भी महीं बढ़ माकर लाया थेकिन दिल्ली में यहां काम करना है तो मेरे उपर सेवा संगत की है वो सब कुछ हमने किया इन्होंने यस किया अकाल तक जतेदार जब बोल दे उसके बाद तो बात कुछ नहीं र देखो इनसे हमारी कई मुलाकात तो हुई नहीं जो हम ऐसे ही खाली के दे लेकिन हम यह कहते हैं चाहा हर्याना हो पंजाब हो कोई भी कुछ न कुछ तो कोई करके तो दिखाए अगर इन्होंने अपना अलग वजूद किया है तो वो इनकी अलग में इंटरली लड़ाई ज कि हम और नहीं तो क्यों हम सारे गरीब आदम हैं इंदर से मुख्या है हमारा यह वगत सिंग है यह जिक्तार इसका